The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है एक और सेशन में Dr.EDUCATION के। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. आज हम बात करेंगे दोस्तों Nuts की। जी हाँ, आप जो खाते हैं अपने घरों में, जो kaju badaam आप ये खाते हैं, कभी वॉलनट खाते हैं, akhrot खाते हैं और क्या खाते हैं, और बहुत सारे Nuts, जितने भी Nuts हैं वो क्या है, राइट। पिस्ताशियो खाते हैं, क्या वो Nuts फ्रूट्स हैं, क्या वो Nuts Healthy हैं? कई लोगों कहते हैं भाई Nuts में ना बहुत ज़्यादा ऑयल होता है। भाई कहाँ सही बात है, peanut ऑयल निकलता है, मूंगफली का तेल निकलता है, badaam का तेल निकलता है, ऐसे तेल तो निकलते हैं। तो इनके तेल निकलते हैं तो इनमें ऑयल भी बहुत होता है, कईयों में तो 50-50% ऑयल होता है। सो भाई इसको खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए? क्या लॉजिक है इसमें? क्या Healthy है, Healthy है कि नहीं है, बताइए। और खाएं तो क्यों खाएं? कई कहते हैं इसमें बहुत प्रोटीन है, कई ताकत है, तो इसमें है क्या? Technically let's talk about this nuts. Nuts एक दुनिया का सबसे पॉपुलर स्नैक फूड है और सबसे Healthy भी है। जी हाँ, it is not only tasty, it is good for you, it is healthy also. Heart के लिए भी Healthy है। जी हाँ, इसमें ऑयल होता है, कईयों में ऑयल होता है, लेकिन ये फिर भी Healthy है। पॉइंट क्या है यहाँ, पते की बात है क्वांटिटी पे और इसके अंदर प्रेजेंट बाकी इंग्रेडिएंट्स पे। तो समझ लेंगे आप। पहले समझते हैं कि ये फ्रूट है कि वेजिटेबल है कि सब्जी है कि भाजी है कि कांदा टमाटर क्या है ये, I mean difference क्या है इसमें Nuts और वेजिटेबल, Nuts वेजिटेबल्स। देखो आपको समझना जरूरी है कि Nuts, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स क्या है। फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो है बॉटनिकली क्लासिफिकेशंस में प्लांट्स को, फ्रूट्स जो है वो फ्लावर से निकल के आते हैं, फ्रूट्स जो है प्लांट के फ्लावर से निकल के आते हैं, एंड फ्रूट के अंदर सीड होता है रिप्रोडक्शन के लिए। सब्जियां जो होती हैं वो प्लांट के अलग अलग पार्ट से आ सकती हैं, रूट से, स्टेम से, लीव से, और यहां पर टेस्ट से भी डिपेंड करता है। टेस्ट के बेसिस पे कई चीजों को मीठा और हो गया तो उसको डेजर्ट, स्नैक, स्मूदी, पेस्ट्री ऐसा बोल दिया जाता है। वेजिटेबल माइल्ड बिटर हो सकते हैं तो उनको सूप बनाते हैं, सैलेड बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं। तो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स दोनों इस प्रकार के होते हैं। अब Nuts जो है वो टेक्निकली फ्रूट्स में क्लासिफाइड, Nuts are fruits, जी हाँ, बट वो क्या है, वो एक सीड है, सिंगल एडिबल सीड है, वो एक सीड है वो जिसके ऊपर एक हार्ड या किसी किसी में हार्ड कवर होता है, किसी में नहीं होता। पिस्ताशियो में कवर है, आपके वॉलनट में कवर है, और वो भाई साहब एक सीड होता है, फ्रूट में माना जाता है। और कई सारे फूड है जो कि एक्चुअली Nuts माने जाते हैं, लेकिन वो actually they are really seeds. For example almonds, cashews, Brazil nut, walnut और जो पेकन्स, पिस्ताशियो, पाइन Nuts, ये बॉटनिकली ये भी सीड्स हैं। These are same thing, most other nuts are just seeds. So ये सीड्स होते हैं पहले तो ये। और जो एक्चुअल Nuts हैं वो सिर्फ जो चेस्ट Nuts होते हैं, हेजल Nuts होते हैं, वो Nuts हैं, वो Nuts हैं, ये Nuts नहीं। आप और मैं Nuts हैं, अगर नट समझते हैं तो Nuts हैं, सभी Nuts हैं। एनीवेज <laughs> अब सबसे इंपॉर्टेंट peanut. Peanut जो है मोस्ट पॉपुलर नट है इन the world. और ये वाला जो नट है ये टेक्निकली एक दाल है, ये लिग्यूम है, ये दाल है ये, और बॉटनिकली एक सब्जी है, ये नट है ये, लेकिन ये सब्जी है। लेकिन how peanut जो है वो दूसरे Nuts के आसपास है उसकी इंग्रेडिएंट्स को लेके। इसलिए पहले तो ये समझ लीजिए Nuts का जो गोलमाल है। सो न्यूट्रिशनली बहुत सारे जो Nuts हैं वो लेग्यूम्स यानी दालों के पास आते हैं, क्योंकि उनके अंदर भी दालों के जैसे प्रोटीन कंटेंट हाई होता है। सोयाबीन भी अपने आप में एक नट के आसपास आ जाता है, उसमें तो 50% के आसपास, 40 से 50% प्रोटीन होता है। और यहाँ पर Nuts में, यहाँ पर जो इसके बात है कि कितना खाएं, ये जो Nuts है इनके अंदर भी 15, 20, 25, 30% तक आपको प्रोटीन मिल जाएगा अलग अलग Nuts में, अलग अलग। और यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है क्यों आपको ये खाना है, उसमें क्या है और क्या है। नंबर एक, उसमें बहुत सारा ऑयल है, जी हाँ माना, उसके अंदर बहुत सारा प्रोटीन है। याद रखिए अलग अलग चीज में it's a very good excellent source of protein. It has fat, it has fibre, antioxidants और बहुत इंपॉर्टेंट विटामिन मिनरल्स है, vitamin E, magnesium, copper, selenium. आपके थायराइड से लेके बॉडी एनर्जी से लेके बॉडी मेटाबॉलिज्म से लेते हर चीज में ये काम करते हैं। यहाँ ये न्यूमरस, एक दो नहीं हजारों स्टडीज हैं जिसमें न्यूमरस हेल्थ बेनिफिट्स हैं, चाहे वो इन्फ्लामेशन रिड्यूस करना, हार्ट हेल्थ इंप्रूव करना, ब्लड शुगर कंट्रोल करना, डाइजेशन बेटर करना, हजारों स्टडीज आपको मिल जाएंगी, निकाल के आप देख लो। डाइटरी गाइडलाइंस में बोला जाता है कि ये Nuts जो हैं ये एक प्रोटीन सोर्स के हिसाब से लो रैदर देन फ्रूट और वेजिटेबल, क्योंकि इसमें हाई प्रोटीन कंटेंट। तो Nuts को, दालों को, सोयाबीन को, आप peanut को प्रोटीन सोर्स के हिसाब से लो, फैट प्रो सोर्स से नहीं। लेकिन क्योंकि ये हाई कैलोरी है क्योंकि because इसमें बहुत सारा फैट है, इसीलिए इसको आप लार्ज क्वांटिटी में नहीं ले सकते। That is the only important catch here. यही सबसे बड़ा चीज है क्योंकि Nuts जो है हाई कैलोरी है और एक छोटा सा 1 ग्राम में आपको 30-30 मतलब बहुत सारी कैलोरीज मिल जाती है। इसीलिए जैसे कि उस आधा, मतलब आप मान के चलिए 1 ग्राम Nuts आपके 2 ग्राम अंडे या 2 डबल पावर डबल कैलोरीज लेके जाता है अंडे, चिकन, सी फूड, इनसे भी मीट, एग्स, पोल्ट्री, इससे भी ज़्यादा। तो इसीलिए उसको आपको कम खाना पड़ेगा। Nuts खा सकते हैं लेकिन स्मॉल प्रोपोर्शंस में। इसीलिए लोग क्या खाते हैं, 4 badaam, 5 ये, एक मुट्ठी भर के, बस इतना ही खाते हैं। Nuts बहुत वर्सेटाइल होते हैं, लोग इसको बिरयानी में डालते हैं, लोग इसको दूध में डालते हैं, लोग इसको चॉप करके इधर उधर डालते हैं, उसको मिठाइयों में डालते हैं। Because क्या होता है, इससे आपकी बॉडी को न्यूट्रिशन मिलता है। So that is a good option here. So nuts आप खा सकते हैं। एक एक्सेप्शन है इसमें, जो सॉल्टेड Nuts होते हैं, जो शुगर कोटेड Nuts हो, चॉकलेट कोटेड Nuts होते हैं, फ्लेवर्ड Nuts होते हैं ना, उसके ऊपर जो करी हुई कोटिंग है वो आपके लिए खराब है। वो वैसे ही है जैसे मैंने आपको ड्राइड फ्रूट्स में बताया था, चाहे cashew फैशू हो, वो सब चीज़ों में ये जो किशमिश हो, किशमिश के ऊपर और दूसरी चीज़ों के ऊपर अगर और ज़्यादा आपने चीनी लगा दी या आपने सॉल्टेड peanuts खा रहे हो तो उसका जो नमक एक्स्ट्रा हो जाएगा। So all these things are bad if they are having extra things added into them, right. So remember, एक तो सबसे अच्छा होता है जो आपके पास खुला हो, वो नट सबसे अच्छे हैं। जो पैकेज्ड Nuts होते हैं जिसके ऊपर या तो वो कवर करके उसके ऊपर कोई बेसन का वो करके तल देते हैं उसको, so some kind of nuts के ऊपर कवरिंग हो जाती है, या तो सॉल्टेड दे देते हैं या तो मीठा लगा देते हैं। So those are not healthy. वो एक्स्ट्रा शुगर डाल देगा आपकी डाइट में, आपकी डाइटिंग, आपकी बॉडी, आपकी हेल्थ, आपके मोटापा की ऐसी तैसी हो जाएगी। जी हाँ, सो आपने वो नहीं खाना है। अगर आपको Nuts की बेस्ट ताकत चाहिए, नट और बेस्ट उसका हेल्थ बेनिफिट चाहिए, तो जो रॉ आते हैं वो लेकर आओ। वो काजू, बादाम, पिस्ता, akhrot, उन सबको मिक्स करो, एक एक आधी आधी मुट्ठी आपने एक छोटी सी कटोरी में डाल लीजिए, एक एक पर्सन को चाय के साथ दे दीजिए। बिस्किट विस्किट, रस वस ये सब खाना, मखाने मखाने भी बंद, मखाने फिर भी चला, फिर भी बंद करो। Nuts are the best to be eaten with your tea. खाली पेट चाय मत पियो, Nuts खा लो, सबसे बढ़िया है। चाहे कुछ नहीं तो peanuts खा लो, मूंगफली खा लीजिए। So these are the best nuts which you can add. Very very lots of protein, lots of healthy fat है इसमें, कोई खतरनाक ट्रांस फैट नहीं है, कोई बहुत ultimate saturated fat, healthy fat है इसके अंदर। बहुत सारे फैट के अंदर भी ए फैट सॉल्युबल विटामिन्स है, A D E K fat soluble है, A D E K, ये फैट सॉल्युबल विटामिन आपको इन्हीं से मिलते हैं।
अगर ये नहीं खाओगे तो विटामिन की कमी हो जाती है। So these are important. Although vitamin D आपको धूप से मिलेगा, हाँ, और B12 आपको मिलेगा एनिमल फूड से, और सोय में मिलता है विटामिन B12, कम होता है लेकिन इनमें भी मिल जाएगा। So please do that. So जितने भी Nuts हैं, almond, walnut, cashew, botanically seeds हैं, फ्रूट नहीं है, और इसमें सारे के सारे आपके लिए Healthy है, मगर आपको इनको गिन के खाना है। अपनी उंगलियों में जितने हैं उतने ही खाने हैं, उससे ज़्यादा नहीं खाने। 2 4 2 4 2 4 दिन में आप 2 4 खाओगे। चलो बहुत एक्सरसाइज करते हो, बहुत मेहनत करते हो तो 10 खा लो, उससे ज़्यादा नहीं खाने। और बहुत इंपॉर्टेंट है कि उल्टी सीधी बातचीतों पे भरोसा नहीं करना। Thank you so much guys, please share this video, knowledge share किया करो, एंटरटेनमेंट बहुत देख ली, थोड़ा सा नॉलेज भी देखा करो। Thank you so much, please share and subscribe, hit the bell icons, and for such videos stay connected, stay healthy.